किसी भी घर की तरक्की और सुख शांति के लिए घर का सही vastu बहुत मायने रखता है। घर में vastu दोष के चलते न केवल झगड़े और नकारात्मकता आती है, बल्कि घर की लक्ष्मी भी रूठकर चली जाती है। कूड़ेदान को रखने के लिए कुछ दिशाएँ गलत मानी गई हैं। हिंदू धर्म में vastu दोष की बेहद महत्ता मानी गई है। कहाँ क्या रखा है, इन सब की स्थिति का परिवार की खुशियों और तरक्की पर गहरा असर पड़ता है। हर चीज की एक निश्चित दिशा तय की गई है। vastu में हर चीज की एक निश्चित दिशा तय की गई है। vastu के इन नियमों का पालन न करने पर घर के सदस्यों को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। डस्टबिन की जगह बेहद मायने रखती है। हिंदू धर्म के अनुसार अगर घर में vastu के हिसाब से सामान न रखा हो तो घर में नकारात्मकता बनी रहती है, जो कलह और कलेश का कारण बनती है। इन सभी चीजों में डस्टबिन की जगह बेहद मायने रखती है। अगर यह तय दिशा में न रखा हो तो कई तरह की परेशानियां इंसान को घेरे रहती हैं। परिवार के लोगों में आपस में अच्छा तालमेल बैठता है। vastu shastra में डस्टबिन को रखने के लिए विशेष दिशा निर्धारित की गई है। माना जाता है कि इस दिशा में डस्टबिन रखने से घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है। परिवार के लोगों में आपस में अच्छा तालमेल बैठता है। डस्टबिन की सही स्थिति इंसान की पारिवारिक और मानसिक दोनों ही खुशियों के लिए जिम्मेदार है। घर के अंदर रखे गए डस्टबिन की सही स्थिति इंसान की पारिवारिक और मानसिक दोनों ही खुशियों के लिए जिम्मेदार मानी जाती है। डस्टबिन की तय दिशा और निश्चित स्थान घर में खुशियों का अंबार लगा देती है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार कुछ दिशाएँ ऐसी होती हैं जिधर की तरफ भूलकर भी डस्टबिन कूड़ेदान नहीं रखना चाहिए। डस्टबिन के लिए उत्तर पूर्व की दिशा अशुभ मानी जाती है। इधर रखने से घर के लोगों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती है। इसे देवताओं की दिशा भी माना जाता है। इस दिशा में डस्टबिन कूड़ेदान रखने से पारिवारिक सदस्यों की मानसिक स्थिति पर बुरा असर पड़ता है। इसके अलावा पूर्व, दक्षिण पूर्व और उत्तर में भी कूड़ेदान रखने से बचना चाहिए, वरना घर की आर्थिक स्थिति बिगड़ सकती है। vastu shastra के अनुसार डस्टबिन हमेशा घर के अंदर ही होना चाहिए। इसे दक्षिण पश्चिम या उत्तर पश्चिम दिशा की ओर रखना ठीक माना जाता है। इधर की तरफ कूड़ा विसर्जन करना सही माना जाता है। vastu shastra के मुताबिक अगर आप इन दिशाओं में डस्टबिन रखते हैं तो घर में सकारात्मकता फैलती है। आप उत्तर पश्चिम दिशा में भी डस्टबिन रख सकते हैं, इससे vastu दोष नहीं लगता है और सुख शांति बनी रहती है।